आप सबका स्वागत एवं अभिनन्दन करते हुए मैं सुधीर अत्यंत हर्शित हूँ आज का ये सारस्व सत्र हमारे केंद्र की स्थापना के 30 साल पूरे होने के उपलक्षे में आयोजित महोत्सव का एक छोटा सा पर महत्वपूर्ण हिस्सा है तीस साल चाहे व्यक्ति के हूँ या संस्था के एक परिपक्वता की और ले जाने वाली अवधी कही जा सकती है तो इस अफसर पर ऐसे भव्य महुत्सव का आयोजन युक्ति युक्त है जैसा आप साब जानते होंगे उत्सव शब्द वस्तुता संस्कृत में उत्स उपसर्ग पूर्वग सब्द से मिश्पन है सब का अर्थ होता है दुख तो दुखों का निवारन करने वाला जो है वो उत्सव होता है अर्थात खुशी कराने वाला मैंने कहा था कि छोटा सा पर महत्वपूर्ण चोटा सा इसलिए कि केवल लबग दो घंटे चलेगा ये सत्र महत्वपूर्ण इसलिए कि इन दो घंटों में हमें कुछ ऐसे प्रतिष्ठित, प्रबुद्ध एवं विचारशील विशेशग्यों को सुनने का अवसर मिलेगा जिनोंने अपने अपने क्षेत्र में अपनी पहचान बनाई है और ये एक ऐसे विशेश पर हमें आलोकित करेंगे जो हम सबसे संबद्ध है पर जिस पर अभी एक सुव्यवस्थित संबाद का अभाव है ये विशेश है माई आइडिया ओफ न्यू एडिया राम राज्य से होता हुआ हमारे सपनों का भारत स्वामी विवेका नंद के सपनों के भारत तक पहुंचा जहां उन्होंने कंठोप निशद से ली हुई बातों को कहा था और ये कहा था कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक तुम्हारा लक्ष तुम्हें हासिल न अगर हम उसका अनुकरन करने लगें तो मुझे लगता है कि जग सिर मौर जो भारत को बनाने की कोशिश है उसमें हम लों को बहुत ज्यादा कुछ अलग से प्रयास नहीं करने पड़ेंगे लेकिन सबसे आप सभी सहमत होंगे मेरे ख्याल से इस बात से कि हमारी जो समस्या ह है वो हमारा दो मुहापन है हम संसकारों को अच्छी बातों को आदर्शों को किसी एक लिबास की तरह किसी कोट की तरह पहनते हैं जब हम समाज में लोगों के बीच में उठते बैठते हैं और यही जो दो मुहापन है डाइकॉटमी है हमारे समाज की यही हमारे हमारे हमारी तमाम समस्याओं की जननी है तो मुझे लगता है कि अगर हम इस दो मुहें पेंसे अपने आपको आजाद करा लें तो हमको नहीं लगता कि इस तरह के विशय में फिर कॉंक्लेट्स की आवशकता होगी फिर शायद कुछ और विशय होंगे जिसमें हम चर्चा कर रहे होंगे आई अब इससे आगे बढ़ते हुए चलें और हरीश वरणवाल सहाब क्योंकि उन्होंने ये जो हम जिस पर चर्चा कर रहे है माई आईडिय ओफ न्यू इंडिया ये वसुदहेव कुटमभुकम को सहना भुनक्तु सहनो सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यम करवाव है या आनो भद्राहकृत भोजंत को जिसको वो अपना सपनों का भारत बता रहे हों माई आईडिय ओफ न्यू इंडिया बता रहे हों आईए पढ़ें उस दिमाग को ह पारीश चंद्रवर्णवाल सहाब के माध्यम से प्लीज मैं इस विशय पर कुछ भी बोलने से पहले माई आईडिया ओफ न्यू इंडिया पर मैं प्रधान मंत्री को कोट करना चाहूंगा नों ने एक बार कहा था हम सब मिलकर के एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां गरीब के हम सब मिलकर के एक ऐसा हिंदुस्तान बनाएंगे जहां यवाओं महलाओं को अपने सपने पूरे करने के लिए भरपूर अवसर उपलब्ध होंगे हम सब मिलकर के एक ऐसा भारत बनाएंगे जो आतंकवाद संप्रदायवाद और जातिवाद से मुक्त होगा हम सब मिलकर के एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां व्रष्टाचार और भाई भतीजावाद से कोई समझोता नहीं होगा हम सब मिल करके एक ऐसा भारत बनाएंगे जो स्वच्छ होगा, स्वस्थ होगा और स्वराज के सपने को पूरा करेगा दोस्तों मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि ये जो topic हमने रखा है, my idea of new India इसमें आप गौर कीजिएगा इसमें ये नहीं लिखा कि my new idea of India ये new idea की बात बिलकुल भी नहीं हो रही है यहाँ पे new India की बात हो रही है इस फर्क को समझना इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि हमें हमारे बीच भी जितने लोग बैठे हैं अगर 10 लोग भी हम अगर परिचर्चा करें तो इन 10 में 100 आइडिया निकलेंगे हर इंसान के पास 50 आइडिया और हर कोई जब एक दूसरे से बात करता आप कोई बिजनेस भ बात कीजिये तो सब को लगता है कि यार मेरा तो बड़ा इूनिक आइडिया है है हर किसी के पास यूनिक आइडिया है और ये भी बूलता है कि किसी और को बोलना मत लेकिन आप यकीन मानिए आपके पास 10,000 आइडिया हों और हर idea में ताकत होती अगर आप उसके पीछे दिल से लग जाएं तो हर idea successful होता है लेकिन उसके पीछे आपकी एक लगन होनी चाहिए तो कुल मिलाकर मेरा ये कहना है कि जो नए भारत की बात हो रही है वहाँ नए ideas की बात नहीं हो रही है ऐसा कुछ भी नहीं है कि एकदम out of the box आपने निकाल के रख दिया और देश बदल गया मतलब उपर से कोई एक जादूगर आएगा और सब कुछ बदल के रख देगा ऐसा कुछ नहीं होने वाला है इस देश में कुछ भी नहीं है ना होगा ना कभी हो सकता है ये सिर्फ नौ भारत की बात हो रही है नए भारत की जब हम बात करते हैं तो इसमें हमारी जिम्मेदारी हमारे समाज की जिम्मेदारी बढ़ जाती है अब आप कहेंगे कि नया भारत क्या है प्रधान मंत्री ने एक छोटी सी बात कही, सुच्छता अभियान चलाओ, आप सोचिए हम अपने घर को साफ रखते हैं, बाहर गंदगी फैलाते हैं, अगर हम इसी गंदगी को बाहर भी साफ रखने लगें, तो क्या नया भारत नहीं बनेगा, आज प्रधान मंत्री बिजली बचाने की बात करते हैं, छोटी छोटी बात है, मुझे याद है कि LED की बात कर रहे थे, तो लोग हसते थे, क्या यार, इतना बड़ा प्रधान मंत्री LED की बात कह रहा है, 60 रुपे में एक बल्ब दे देंगे, लेकिन उसी LED बल्ब से, आज देश में कम से कम 25-30,000 करोड करके चीजों को बदलेगा, ऐसा कुछ नहीं होना है, और कोई कुछ भी नहीं करेगा, प्रधान मंत्री जी के पूरे भाशन को आप देखे, वो यही छोटी छोटी बात, वो इन फैक्ट यहां तक बात करते हैं, कि बच्चे पढ़ें, तो बच्चों का सपना कैसा हो, बच न्यू इंडिया सपनों से हकीकत की और बढ़ता भारत, न्यू इंडिया जहां उपकार नहीं अवसर होंगे, न्यू इंडिया की नीव का मंत्र सभी को अवसर, सभी को प्रुच्चाहन, न्यू इंडिया नई संभावनाओं, नए अवसरों का भारत, न्यू इंडिया लहर दूस भी करते हैं कि एक समय था जब एक वैद्य राज होता था और पूरा शहर पूरा कस्वा स्वस्थ होता था आज क्या हो रहा है आज बहुत सारे specialist doctor है लेकिन हर घर में विमारी है तो basically new India का जो concept है वो इसी के इर्दगिर्द पूरा का पूरा ताना बाना बुना हुआ है कि आप अपने विचारों को अपनी अभिवेक्ति को धरातल पर उतारिए अभी दिनेश जी जिस बात को कह रहे थे कि दो मुहापन की बात कह रहे थे, दो मुहापन यही है, हम घर में स्वच्चता की बात करते हैं, यहां अगर बात करेंगे, वहीं अपनी गाड़ी ड्राइब कर रहे होंगे, तो कुड़ा निकाल करके फेंक देंगे, कुछ भी खाएंगे, बाहर फेंक देंगे, कई बार तो हमने खुद में देखा है कि मेरा बेटा रोक रहा है पापा ये क्या कर रहे हो नरेंद्र मोधी स्वस्ता अभियान तो शरम आती है तो ये दो मुहापन हमें दूर करने की जरूरत है मैं बहुत ज़्यादा वक्त ना लेते वे बहुत संक्षित में दो तीन चीजें कहना चाहूँगा कि अगला साल जो है वो 2018 ये एक बहुत ही विशिश्च साल है पहली बार 21 शताबदी में जो व्यक्ति 2000 में पैदा हुआ होगा वो 2018 में 18 वर्ष का पूरा होगा तो 21 शताबदी का जो पहला नव्यूवक होगा वो एक जन्वरी जिनकी डेट पूरी होगी वो फिर एक नया भारत की एक परिकल्पना दे रहूं है कि हम उन लोगों को अपने समाद से और जादा प्रेरित करें उनको समाद से जोड़ें और उनको आगे बढ़ाएं तो शायद समाज में एक बड़ा बदलाव हो सकता है दूसरी बात कि हमारे जो व्यक्तिगत तोर पे होते हैं समाजिक संस्थाएं होती हैं स्कूल होता है और बाकी तमाम युनिवर्स्टीज क्या ये संभव है कि हम इन लोगों में एक प्रतिस परधा क्रियेट करें कुछ ऐसा नया क्रियेटिव करने के लिए कि बही तुम चलो स्वच्था अभियान चला रहे हैं तो उस युनिवर्स्टी ने एक पूरे के पूरे इलाके को अपने वो में ले लिया कि हम इसे देखेंगे एक साल दो साल और बेसिकली साबसफाई से ज़्यादा एक मनोभाव क्रियेट करने की बात है नया भारत यही ह कि रान मंत्री जी एक और बात कहते हैं मैं उसे कहकर खतम करना चाहूंगा कि संकल्प से सिद्धी ये बहुत अच्छा कॉंसेप्ट है पांच साल का समय उन्होंने लिया है जिस तरीके से 1942 से 1947 का एक वक्त था ये वक्त भी हमारे लिए बहुत बहुत पूर्ण है अगर हम आज से अभी से कुछ ऐसा संकल्प ले लें कि हम अगले पांच साल में कुछ नया करेंगे तो यकीन मानिए नया भारत बनने में कोई समय नहीं लगेगा कुछ नहीं लगेगा और जितनी बड़ी बड़ी बाते हम यहां कर रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं कि इतने आइडियाज दे दिये वो आइडियाज आप घर से ही इसकी शुरुबात कर सकते हैं बिलकुल घर से कि जैसे मैं अपनी सोच बदलनू एक वाक्या है एक तुलना वो अकसर करते हैं कि स्वतंतता अंदोलन के समय में जो भी वेक्ती कुछ भी काम कर रहा था अगर वो जूते चपल का काम कर रहा है वो प्रेश चाप रहा है वो कुछ भी कर रहा है हर इंसान स्वतंतता अंदोलन से अप का free में ठीक कर दिया तो उसको भी लगा जी मैंने तो कुछ कर दिया जो मेरे लायक है कोई कविता लिख रहा है कविता उसने लिख दी और उसने अपने आपको ये महसूस कर लिया कि हमने तो कुछ योगदान दिया है यही भावना इस समय है डेवलप करने की जरूरत है हम हर काम में यह सोचें कि मेरे काम से देश का अहित नहों अगर हम बाहर कुड़ा पहेक रहे है तो क्या हमको यह सोचना चाहिए कि इस कुड़े को फेकने से गंदगी फैलेगी यह कुछ गलत होगा तो यह एक चीज है जो हमें करनी चीए, एक मेरा मानना है कि क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि अपने से कमजोर किसी एक व्यक्ति को उपर उठाने की कोशिश करें, अपनी कमियों से जो हम चीजें भूगत रहें, उन चीजों से अपने आपको जोडते वे धरातल पर कुछ नहीं चीजें क्र होता है सर्फ कर देना होता है और यही है मेरे सपनों का नया भारत और इसी दिशा में हम लोगों को आगे बढ़ना है बहुत-बहुत धन्यवाद